हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर और मेरे क्लास में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों के समक्ष हिंदी साहित्य के भक्ति काल के प्रमुख राम भक्त कवि कवि तुलसीदास जी के एक पद को लेकर उपस्थित हूँ। यह पद उनके प्रमुख काव्य ग्रंथ विनय पत्रिका से उद्धृत है। बहुत से स्कूलों, कॉलेजों में तुलसीदास जी के विनय के पद से संबंधित कुछ पद अवश्य पढ़ाए जाते हैं। कॉलेजों में तो कवि तुलसीदास जी द्वारा रचित जो प्रमुख काव्य ग्रंथ हैं, रामचरितमानस, विनय पत्रिका, ये भी पढ़ाई जाती है। तो आज का वीडियो उन बच्चों के लिए काफ़ी उपयोगी सिद्ध होने वाला है जिन्हें विनय पत्रिका के पदों को पढ़ना होता है। तो सबसे पहले मैं इस पद को पढ़कर सुनाऊंगी, फिर कठिन शब्दों के अर्थ को बताने के बाद प्रसंग, पंक्ति की व्याख्या और अंत में विशेष भी बताऊंगी। तो खूब ध्यान से वीडियो को आरंभ से लेकर अंत तक देखिए। साथ ही साथ मैं यह भी कहना चाहती हूँ कि जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिल सके। देखिए, हे हरि कवन जतन भ्रम भागे, देखत सुनत विचारत यह मन निज स्वभाव नहीं त्यागे। भक्ति ज्ञान वैराग्य सकल साधन यही लागी उपाई। को भल कहू देव कछु को असी वासना न उरते जाई। जेहि निसि सकल जीव सुतही तब कृपा पात्र जन जागे। निज करनी विपरीत देखी मोहि समुझी महाभय लागे। यद्यपि भग्न मनोरथ विधिवश सुख इच्छत दुख पावे। चित्रकार करहीन जथा स्वार्थ बिनु चित्र बनावे। ऋषिकेश सुनी नाउ जाऊं बलि अति भरोस जिय मोरे। तुलसीदास इंद्रिय संभव दुख हरे बनी ही प्रभु तोरे। तो ये पद हैं। आप चलिए इसके कठिन शब्दों के अर्थ को मैं बता दूं। कठिन शब्दों के अर्थ, हरि, हरि का अर्थ होता है ईश्वर, ईश्वर को हरि कहा जाता है। तो ये हरि कौन है? विष्णु है, जिनके अवतार प्रभु श्री राम जी थे। कवन यानी किस, जतन, जतन मतलब उपाय, भ्रम मतलब संदेह, भागे मने दूर, दूर होना, निज स्वभाव यानी अपना स्वभाव। तो स्वभाव कैसा है? विषय वासना में डूबे रहना, यानी विषय वासना से युक्त स्वभाव। यही लागी उपाय माने इसी के लिए, इस उपाय के लिए। को मने कोई, भल मने अच्छा, कहू मने कहना, देव यानी देना, वासना यानी इच्छा, उर यानी हृदय, जाई मने जाना।
जेही मतलब जिस तरह, निसी यानी रात्रि, सकल यानी सभी, सुतही यानी सोते हैं। यहाँ पर जो है तुलसीदास जी ने बैसवाड़ी भाषा का प्रयोग किया है। कृपा पात्र यानी भक्त, निज करनी यानी अपना कर्म, विपरीत यानी उल्टा, मोही मतलब मुझे, समुझी माने समझ कर, महाभय यानी डर, यद्यपि मतलब यद्यपि, भग्न मनोरथ माने कामनाओं का नष्ट होना, भग्न मतलब नष्ट होना, टूटना, विधिवश यानी विधाता के वश, दैववश, करहीन यानी हाथ से नहीं, यानी हाथ का ना होना, ऋषिकेश मतलब इंद्रियों के स्वामी, ये संधि विच्छेद क्या होगा, ऋषिक और ईश, नाउ मतलब नाम, बलि अर्थात बलैया, अति भरोस यानी दृढ़ विश्वास, इंद्रिय संभव यानी इंद्रियजन, इंद्रियजनित, हरे यानी निवारण करना। तो ये है कठिन शब्दों के अर्थ। अब मैं पंक्ति की व्याख्या करती हूँ। तो सबसे पहले इस पद के प्रसंग को समझते हैं। पद का प्रसंग यह है कि कवि तुलसीदास जी ने बतलाया है कि ईश्वर की अनुकंपा, ईश्वर की कृपा के बिना हमारे मन से किसी भी प्रकार का संदेह दूर नहीं होता है। तात्पर्य यह है कि जब तक हमारे ऊपर ईश्वर की कृपा नहीं होती है तब तक हम माया मोह के बंधन में फंसे रहते हैं, माया मोह के भ्रम में पड़े रहते हैं। तो इस भ्रम से मुक्ति के लिए हमारे ऊपर ईश्वर की कृपा का होना अत्यंत आवश्यक है। देखिए, हे हरि!कवन जतन भ्रम भागे। सबसे पहले तुलसीदास जी कह रहे हैं कि हे ईश्वर, हे हरि, कवन जतन यानी किस प्रकार से हम ऐसा क्या करें, भ्रम भागे कि हमारे मन से भ्रम, संदेह, संशय जो कुछ भी है वह समाप्त हो जाए, दूर हो जाए। तो ये संदेह क्या है? संदेह है माया मोह के जो बंधन है, यही तो संदेह है। इसी में हम दिन रात पड़े रहते हैं। कब तक? जब तक हमारे ऊपर ईश्वर की कृपा नहीं होती है। हम बहुत प्रयास करते हैं, इससे निकलना भी चाहते हैं, लेकिन निकल नहीं पाते हैं, क्योंकि हमारे ऊपर ईश्वर की कृपा अभी तक नहीं हुई है। तो ईश्वर की कृपा जब होगी तभी हम इस माया मोह के बंधन से बाहर निकल सकेंगे। देखत सुनत विचारत यह मन निज स्वभाव नहीं त्यागे। तुलसीदास जी कहते हैं कि निज स्वभाव यानी अपना स्वभाव कैसा है, विषय वासनाओं से, इच्छाओं से, कामनाओं से युक्त है। यह विषय वासनाओं से घिरा हुआ है। यही कारण है कि वे सब कुछ देख रहे हैं, सुन रहे हैं, विचार भी कर रहे हैं। कहाँ? अपने मन में। उनका मन सब कुछ देख रहा है, सुन रहा है, समझ रहा है, विचार कर रहा है, लेकिन अपने स्वभाव के कारण, यानी उनके मन में जो विषय वासनाओं की के प्रति जो आसक्ति है, ऐसे स्वभाव के कारण क्या हो रहा है, उन्हें मुक्ति नहीं मिल रही है। वे संसार सागर को पार नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने तो अपने स्वभाव का ही त्याग नहीं किया है, अपने स्वभाव को ही नहीं छोड़ा है। उनके स्वभाव में जो बुराइयां हैं उनका उन्होंने परित्याग नहीं किया है। यही कारण है कि उनका मन जो है सब कुछ देख रहा है, समझ रहा है, लेकिन इसी भ्रम में पड़ा हुआ है, माया मोह के बंधन में बंधा हुआ है। जैसा कि आप लोगों ने देखा हुआ कि बहुत से प्रतापी राजा हुए जो अपने आप को ही भगवान से भी श्रेष्ठ माना करते थे, जैसे कि रावण, सहस्त्रबाहु इत्यादि। इन लोगों ने सब कुछ देखा, सब कुछ समझा, लेकिन इसके बावजूद उनके मन से अहंकार समाप्त नहीं हुआ। उनका हृदय जो है विषय वासनाओं से भरा होने के कारण, अहंकार युक्त होने के कारण वे इसी संसार में फंसे रहे। वे समझते थे कि ये संसार क्षणभंगुर है, उनका जीवन कभी भी नष्ट हो सकता है, लेकिन फिर भी उनके मन में ये अहंकार था कि उनका विनाश कभी हो ही नहीं सकता है। यानी वो सब कुछ देख रहे हैं, अपने आसपास सब कुछ देख रहे हैं कि सब लोगों की मृत्यु हो रही है, सभी मनुष्य एक ना एक दिन मृत्यु को प्राप्त करते हैं, फिर भी उन्होंने अपने आप के लिए क्या मान लिया था कि उनकी मृत्यु कभी हो ही नहीं सकती है। तो तुलसीदास जी ने इसी बात को यहाँ बतलाया है कि उनका स्वभाव भी अहंकार से भरा हुआ है, विषय वासनाओं से भरा हुआ है। यही कारण है कि वो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, विचार भी कर रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी वे माया में के बंधन में, माया के भ्रम में पड़े हुए हैं। भक्ति ज्ञान वैराग्य सकल साधन यही लागी उपाय। वे बताना चाहते हैं कि भक्ति, ज्ञान और वैराग्य, ये जो यहाँ तीन बात कही गई, यहाँ पर जो तीन शब्द हैं, भक्ति, ज्ञान और वैराग्य, भक्ति, ज्ञान और वैराग्य, इनकी सहायता से ही मनुष्य जो है संसार सागर को पार करने में सफल हो सकता है, ईश्वर की अनुकंपा को प्राप्त कर सकता है। लेकिन क्यों नहीं कर पाता है? क्योंकि उनका मन जो है चंचल है, स्थिर नहीं है। वो सत्य को देखता है लेकिन सत्य को स्वीकार नहीं करता है। यहाँ पर इसी बात को कहा गया है। को भल कहु देव कछु कोई, असी वासना न उड़ते जाई। कहते हैं कि मनुष्य का मन कैसा है, स्थिर नहीं है, चंचल है। वो हर समय कुछ न कुछ इच्छा करता है और इच्छाओं में फंसा होने के कारण ही तो वह ईश्वर की अनुकंपा को प्राप्त नहीं कर पाता है। तो इसलिए वो कहते हैं को भल कहू, क्योंकि हर किसी के मन में क्या इच्छा है, उसे कोई अच्छा कहे। देव कछु कोई, कोई उसे कुछ दे, यानी उसके मन में इच्छा है, लालसा है, कुछ पाने की लालसा है।
असी वासना न उड़ते जाई, ऐसी वासना, ऐसी इच्छा उड़ते, उर बने हृदय से नहीं जा रही है। तुलसीदास जी कहते हैं कि मुझे कोई अच्छा कहे, मुझे कुछ दे, यह जो लालसा है, ये जो इच्छा है, यह उनके मन से समाप्त नहीं हो रही है। जेहि निसी सकल जीव सुतही तब कृपा पात्र जन जागे। यहाँ पर तुलसीदास जी ने एक सच्चे भक्त की विशेषता को बतलाया है। क्या बतलाया है कि जब सारा संसार सोता है, जेहि निसी सकल जीव सुतही, निसी यानी रात, सकल जीव सभी जीव, सुतही माने सोते हैं। जब रात्रि में संसार के सभी जीव सोते हैं, तब कृपा पात्र जन जागे। तो उस समय कृपा पात्र यानी जिन्हें ईश्वर की कृपा प्राप्त हुई है, भक्त जो होते हैं वे जगे रहते हैं, वे ईश्वर में लीन रहते हैं, ईश्वर की आराधना करते हैं। तो यहाँ पर रात्रि क्या है? अज्ञानता है कि संसार के लोग अज्ञानता के अंधकार में पड़े हुए सो रहे हैं, लेकिन भक्त होते हैं, उनका हृदय, उनकी आत्मा क्या होती है? जागृत होती है, क्योंकि वो सत्य को समझ लेते हैं। इसीलिए वो क्या है? उनकी अंतरात्मा जगी होती है। लेकिन जो संसारी लोग हैं वे रात कहिए या अज्ञानता रूपी अंधकार कहिए, उस अज्ञानता के अंधकार में, अज्ञानता रूपी रात में सोए रहते हैं। लेकिन भक्तजन जो होते हैं उनकी अंतरात्मा में भक्ति का भाव जागृत होने के कारण वे क्या हैं? जागे हुए होते हैं और ईश्वर में लीन होते हैं। निज करनी विपरीत देखी मोही, समुझी महाभय लागे। अब तुलसीदास जी क्या कहते हैं कि उनका जो कार्य है, निज करनी, उनका जो कार्य है, वो जो कार्य कर रहे हैं वो कैसा है? विपरीत है, उल्टा है। वे तो अज्ञानता में पड़े हुए हैं। जहाँ पर भक्तजन जो है ज्ञान के प्रकाश में जगे हुए हैं, उनके हृदय में ज्ञान का प्रकाश है। तुलसीदास जी के साथ तो ऐसा नहीं है। तुलसीदास जी तो अज्ञानता के अंधकार में पड़े हुए हैं, तो अपने कार्य को उल्टा देख रहे हैं, निज करनी, अपने कार्य को उल्टा विपरीत देख रहे हैं कि वो तो सारा काम उल्टा कर रहे हैं। देखी मोही, देखते हैं और क्या महसूस होता है? समुझी महाभय लागे। और ये समझकर उन्हें बड़ा भय लगता है, महाभय लागे, उन्हें बहुत ज़्यादा भय प्रतीत होता, वे बहुत उन्हें डर लगता है। यद्यपि भग्न मनोरथ विधिवश सुख इच्छत दुख पावे। वो कहते हैं कि यद्यपि उनकी इच्छाएं जो है विधाता के प्रतिकूल होने के कारण क्या हो गई, सारी कामनाएं नष्ट हो गई है। तात्पर्य यह है कि वो कहते हैं कि वे सुख की इच्छा कर रहे हैं, लेकिन उनके किस्मत में, उनके भाग्य में सुख तो लिखा ही नहीं है।
उनके किस्मत में सुख नहीं लिखा होने के कारण उन्हें क्या मिल रहा है? दुख मिल रहा है। सुख इच्छत दुख पावे, वो सुख की इच्छा कर रहे हैं लेकिन उन्हें सुख की प्राप्ति नहीं हो रही है। चित्रकार करहीन जथा स्वार्थ बिनु चित्र बनावे। तो यहाँ पर तुलसीदास जी ने चित्रकार का उदाहरण दिया है कि यदि कोई चित्रकार चित्र बनाता है, कैसे? अपने हाथ के सहायता के बिना। चित्रकार को चित्र बनाने के लिए उसके हाथ की सहायता की आवश्यकता होती है, लेकिन यदि कोई चित्रकार अपने हाथ के सहायता के बिना ही क्या कर रहा है, चित्र बनाना चाहता है, तो क्या चित्र बनेगा? चित्र नहीं बनेगा। वही यहाँ कहा है। तो वो चित्रकार कैसे चित्र बना रहा है? कल्पना की सहायता से बना रहा है, तो चित्र कभी बनेगा ही नहीं, वह चित्र किसी को दिखेगा ही नहीं। और जब चित्रकार अपने हाथ से चित्र बनाएगा तभी तो उसे अर्थ की प्राप्ति होगी। ठीक इसी तरह से यदि कोई व्यक्ति बिना कार्य किए ही चाहेगा उसे धन की प्राप्ति हो जाए, तो क्या उसे धन प्राप्त होगा? उसे धन की प्राप्ति नहीं होगी। यानी बिना कर्म किए आपको फल की प्राप्ति नहीं होगी। तो इसी बात को यहाँ पर तुलसीदास जी ने चित्रकार के माध्यम से समझाया है कि एक चित्रकार कल्पना का सहारा लेकर अपने हाथ की सहायता के बिना चित्र बनाता है तो वह चित्र तो किसी को दिखेगा नहीं, तो जब चित्र दिखेगा ही नहीं तो उसे अर्थ यानी धन की प्राप्ति कैसे होगी। ऋषिकेश सुनी नाऊ जाऊ बलि अति भरोस जिय मोरे। अब तुलसीदास जी ईश्वर को संबोधित करते हैं किस नाम से? ऋषिकेश नाम से, कि आप मेरी बात सुनिए, जाऊ बलि, मैं आपकी बलैया लेता हूँ। अति भरोस जिय मोरे, जिय मने हृदय, मेरे हृदय में, जिय मोरे यानी मेरे हृदय में आपके लिए क्या है, अत्यंत भरोसा है, दृढ़ विश्वास है आपके प्रति। तुलसीदास इंद्रिय संभव दुख, तुलसीदास जी कहते हैं कि इंद्रिय जनित, इंद्रिय संभव का अर्थ होता है इंद्रिय जनित जितने दुख हैं वे सारे दुख कौन हर लेंगे? हरे माने हर लेंगे, बन ही प्रभु तोरे, यानी प्रभु हे ईश्वर तोरे माने आपके आज्ञा से ही मेरे सारे दुखों का अंत हो सकता है या सारा दुख दर्द समाप्त हो सकता है। तो ऋषिकेश का अर्थ होता है इंद्रियों के स्वामी। तुलसीदास जी कहते हैं कि आप तो इंद्रियों के स्वामी हैं, इसलिए आप हमारे इंद्रिय जनित जितने दुख हैं उन सारे दुखों का अंत कर सकते हैं। तो अब चलिए मैं इसका विशेष बता दूं। देखिए विशेष पहला, प्रस्तुत पद में कवि तुलसीदास जी ने यह बतलाया है कि भ्रम या संदेह का विनाश ईश्वर की अनुकंपा से ही संभव है। यद्यपि मनुष्य का मन चंचल है, इसलिए बार बार विषयों में जाकर फंसता है और भ्रम में पड़ा रहता है।
दूसरा, भक्ति, ज्ञान, वैराग्य आदि साधन के द्वारा ही मन को स्थिर किया जा सकता है। तीसरा, कवि तुलसीदास जी ने ईश्वर के एक नाम ऋषिकेश का उल्लेख किया है, जिसका अर्थ है इंद्रियों के स्वामी। हिंदू संरक्षक देवता विष्णु का एक विशेषण है। यह विष्णु सहस्त्र नाम में सैंतालीसवां नाम है। चार नंबर देखिए, प्रस्तुत पद की काव्य भाषा ब्रजभाषा है। पाँच नंबर, प्रस्तुत पद में अनुप्रास अलंकार की छटा दर्शनीय है। छः नंबर, प्रस्तुत पद में शांत रस मिलता है, जिसका स्थायी भाव निर्वेद है। सात नंबर, विनय पत्रिका के सभी पद गेय है, इसे भजन की तरह गाया जाता है। और आठ नंबर है, कहा जाता है कि विनय पत्रिका के प्रत्येक पद वेद मंत्र सदृश हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि इस पद का अर्थ आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि कहीं कुछ समझने में दिक्कत हुई हो तो कमेंट अवश्य करें। और एक बार मैं पुनः आपसे कहना चाहूँगी कि जो बच्चे मेरे चैनल पर नए हैं वे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय समय पर मिल सके। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएं आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।